हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? हम आशा करते हैं कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। अब यहाँ पे हम लोग बात करें कि आज से हम लोग क्या कुछ सीखने जा रहे हैं, क्या कुछ करने जा रहे हैं अपने एसएससी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले इंग्लिश सब्जेक्ट की हम लोग बात करते हैं। इंग्लिश सब्जेक्ट में हम लोग यहाँ से एक प्रैक्टिस सेशन शुरू करेंगे, ठीक है। अब ये प्रैक्टिस सेशन कैसा होगा, किस तरीके का होगा, कौन से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, इन सबों की चर्चा हम आपके साथ यहाँ पे करते चलें। तो जैसा कि आप सब लोग देख पा रहे हैं, आज से हम लोग आपके लिए प्रैक्टिस सेशन लेकर आ रहे हैं, चाहे वो मैथ का हो, इंग्लिश का हो, रीजनिंग का हो, ठीक है। सारे सब्जेक्ट के आपको प्रैक्टिस सेशन यहाँ पे मिलेंगे। इस प्रैक्टिस सेशन में हम लोग क्या करेंगे, तो एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करके देखेंगे किस तरीके से हमारा अटेम्प्ट होता है। क्योंकि इसके पहले आपने मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग जिस किसी भी सब्जेक्ट का वीडियो हमारे चैनल पे देखा है, उन सबों को आप टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज पढ़ते आए हैं। अब बारी है कि चूंकि अब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो पूरे सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद अब हम लोगों को ज़रूरत होती है प्रैक्टिस की। इसी की चर्चा हम आपको पहले से करते आ रहे हैं कि चाहे वो आपका मैथ हो, इंग्लिश हो, रीजनिंग हो। विशेष रूप से इंग्लिश में हमने आपको बार-बार बताया कि बच्चों को ग्रामर में दिक्कत जाती है। ग्रामर में क्या दिक्कत जाती है भाई, तो जब आप चैप्टर को पढ़ रहे होते हैं, टॉपिक को, कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं, तो वहाँ पे आपसे क्वेश्चन इसके बन रहे होते हैं। तब उस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड, उस टॉपिक पे, उस चैप्टर पे बेस्ड जो भी क्वेश्चन हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं या आप किसी और सोर्स से बनाते हैं, तो आपसे उस समय वो सारे क्वेश्चन बन रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन बाद में जब आप मिसलेनियस में आते हैं, जब यहाँ पे आपको टॉपिक गिवन नहीं रहता कि ये क्वेश्चन इस टॉपिक का है, वहाँ पे आप सबों को समस्या जाती है कि हम लोग ग्रामर को कैसे चेक करें कि इसमें कौन सा चैप्टर का कौन सा रूल अप्लाई करना है, ठीक है। एक बात हो गई। दूसरी बात, वोकैब को लेकर आप सबों को जो बराबर समस्या बनी रहती है, ठीक है, लगभग बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं, सर वोकैब का क्या करें, वोकैब का क्या करें, कैसे याद करें। तो वोकैब के क्लास में हमने आपको बताया है कि वोकैब को ठीक करने का द बेस्ट ऑप्शन है आप उसके लिए प्रैक्टिस करें। Do more and more practice, ज़्यादा से ज़्यादा की संख्या में आप क्वेश्चन बनाएं। जो क्वेश्चन या जिस वर्ड का मीनिंग आपको नहीं आता, जो क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं, आप उसको रिव्यू कीजिए।
एनालाइज कीजिए क्यों गलत हुआ। जिस वर्ड का मीनिंग नहीं आता है उसको लिखिए, उसको याद कीजिए। यही तरीका हमने आपको बताया था। तो आज से हम लोग जो बनाएंगे वो ठीक वैसा ही होगा जैसे इंग्लिश का आप टेस्ट सीरीज़ कहीं भी देते हैं। तो चूँकि एसएससी के सीजीएल या CHSL किसी भी एग्ज़ाम के टीयर वन की यदि हम बात करते हैं, इन दोनों में से किसी भी एग्ज़ाम के टीयर वन की यदि हम बात करते हैं तो आप देखेंगे कि टीयर वन में एसएससी के इंग्लिश के सिर्फ 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से आपको मैथ के भी 25 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जीएस के भी 25 देखने को मिलते हैं, रीजनिंग के भी 25 देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इन चारों ही सब्जेक्ट से जो 25 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आज से इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से हम सब लोग आपको सभी सब्जेक्ट का 25 क्वेश्चन का, सभी सब्जेक्ट का 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस शीट हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, यहाँ पे हम लोग 25 क्वेश्चन का सेट लगाने का प्रयास करेंगे और यहाँ पे इसी तरीके से इसी प्रयास को आपको कंटिन्यू रखना है। कब तक? जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए, जब तक आपकी ज्वाइनिंग ना हो जाए तब तक। ठीक है, ज्वाइनिंग के पहले तक इसको छोड़ना नहीं है। ठीक है, चलिए तो आज के इस वीडियो के हम लोग यहाँ से शुरुआत करते हैं। फटाफट चलते हैं आगे की ओर। देखिए ये क्या है हमारा, तो ये हमारा पेपर प्रैक्टिस सेट वन, तो ये हमारा आज का पहला प्रैक्टिस सेट वन है। ठीक है, अब यहाँ से ये कंटिन्यू हम लोग करेंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको ये जो प्रीवियस ईयर का पेपर दिखाई दे रहा है, इसमें पहला क्वेश्चन ही आपको दिखाई दे रहा है क्लोज टेस्ट का। ठीक है, और आप याद कीजिए हमने आपको वोकैब के सेशन में बताया था, वोकैब के क्लासेस में हमने आपको बताया था कि जो भी वर्ड या वर्ड का ऑप्शन आपको गिवन होता है आपको उन सबों को लिखने की, याद करने की ज़रूरत है, जिसका भी मीनिंग आपको नहीं आता है। ठीक है, और उसको बार बार रिवाइज करने की ज़रूरत है। ठीक है, वहीं पे हमने आपको ये भी बताया था कि इनिशियली इस तरीके से जब आप वोकैब को लिखने का, याद करने का प्रयास करेंगे तो इनिशियली आपको लगेगा कि ये काम बहुत ही डिफ़िकल्ट है, लगभग असंभव टाइप का दिखाई देगा, बहुत हेक्टिक लगेगा, मन करेगा कि इसको छोड़ दिया जाए। ठीक है, लेकिन उसको छोड़ना नहीं है, उसको कंटिन्यू रखना है। वहीं पे हमने आपको ये भी बताया था कि ये जितने भी वर्ड आप याद करेंगे वो या तो सिनोनिम्स के हों, एंटोनिम्स के हों, ओ डब्ल्यू एस के हों, ईडियम्स एंड फ्रेजेस के हों, मिस स्पेल्ड के हों, चाहे कहीं के भी हों, ये सारे के सारे वोकैब आपके रिपीट होते हुए नज़र आते हैं। चाहे वो फिल इन द ब्लैंक्स में रिपीट कर जाए, क्लोज टेस्ट में रिपीट कर जाए, आपके पैसेज में रिपीट कर जाए, आपके रीअरेंजमेंट में, मतलब पूरे के पूरे इंग्लिश के सेक्शन में कहीं ना कहीं उनका रिपीटिशन होता रहता है। तो आप आज के इस क्लास में भी देखेंगे कि ऐसे कई वर्ड हैं जो रिपीट करते हुए नज़र आएंगे। ठीक है, तो ये केवल ऐसा हम नहीं कर रहे क्योंकि हमने जानबूझकर वैसा ही सेट बनाया है, वही एग्ज़ाम वाला पेपर सेट उठाया है जिसमें से हमने जो आपको बताया था वही वाला हो। ठीक है, तो ऐसा यूनिवर्सल है, ऐसा हमेशा होता रहेगा एसएससी के एग्ज़ाम में, ठीक है। पहले भी ऐसा होता आया है, आगे भी ऐसा ही होता रहेगा, ठीक है, जब तक इसका जो पैटर्न है, इसका जो सिलेबस है बहुत ज़्यादा चेंज नहीं कर जाए, ठीक है। उसके पहले आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, उसमें बहुत लंबा टाइम लगेगा क्योंकि एसएससी का जो सिलेबस है वो जल्दी जल्दी चेंज नहीं करता। हाँ, क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल जो है ये थोड़ा बहुत हर साल चेंज किया जाता है, थोड़ा बहुत उसको चेंज करने का प्रयास किया जाता है, ठीक है, एकदम से अचानक से इसको चेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले ये देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, क्लोज टेस्ट। क्लोज टेस्ट को बनाने का तरीका हमने आपको पहले से बता रखा है। यदि आपकी इंग्लिश ठीक ठाक है तो आप इसको सिंपली उठाएंगे और फिल करते हुए भी चल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, हमने जब आपको क्लोज टेस्ट पढ़ाया था तब हमने आपको बताया था कई ऐसे क्वेश्चन होंगे जो सेंटेंस को या क्लोज टेस्ट को बिना पढ़े हुए भी आप बना सकते हैं, यहाँ पे भी आपको मिलेंगे। कई जगहों पे पार्ट्स ऑफ स्पीच को यदि आप पहचानना जानते हैं, जैसा कि हमने आपको ग्रामर के अलग-अलग चैप्टर में अलग-अलग टॉपिक्स में बता रखा है, ठीक है, तो उन कॉन्सेप्ट का यदि आप यूज़ करेंगे तब भी आप देखेंगे कि आपके आंसर बनते हुए नजर आएंगे, ठीक है। कोलोकेशन का भी इनमें बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। कोलोकेशन का कंट्रीब्यूशन कई जगहों पे देखने को मिलेगा, आपके कॉमन एरर के पार्ट में देखने को मिलता है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के पार्ट में देखने को मिलता है, फीलर्स में देखने को मिलता है, क्लोज टेस्ट में देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, ये इंडियन बॉक्सर, ये क्या है, नाउन है। द ग्रेटेस्ट सक्सेस स्टोरी, ये भी क्या है, पूरा कंपाउंड नाउन है। यहाँ से यहाँ तक ये पूरा क्या है, तो कंपाउंड नाउन है। ये देखिए, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा क्या है, कंपाउंड नाउन है, ठीक है। तो ये नाउन और ये नाउन दोनों नाउन है, मतलब बीच में क्या आएगा, या तो प्रीपोजिशन या तो वर्ब आएगा, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं ये सारे के सारे क्या हैं, वर्ब है, ठीक है। कुछ और जरा देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में, यहाँ देखिए ये ब्रोंज, मतलब इसमें देखिए ये जो सुशील कुमार हैं, ठीक है, तो सुशील कुमार ने जब ब्रोंज मेडल जीता था चाइना ओलंपिक में, बीजिंग ओलंपिक में, उसकी बात की जा रही है, तो यहाँ पे ब्रोंज का मतलब क्या, ब्रोंज अवार्ड, ठीक है। तो कोई भी अवार्ड अगर आप जीतते हैं तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं ब्रैग। क्या यूज़ करते हैं, ब्रैग। यदि किसी अपॉर्चुनिटी का, मौके का आप फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है, तो या तो उसके लिए अवेल वर्ब का यूज़ कर लें या फिर उसके लिए यूज़ करते हैं grab, grab the opportunity, grab the opportunity, ठीक है, ग्रैब द चांस, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं ग्रैब, ये कोलोकेशन है, ठीक है। ये देखिए ये बाउट, बाउट क्या होता है भाई, यहाँ पे आप थोड़ा सा परेशान होंगे, सर बाउट का मीनिंग नहीं आता है। बाउट होता है दौर, छोटा सा period, small period of time, नहीं जैसे जो शराबी है वो शराब का उनके यहाँ दौर चलता है, जब चार ऐसे दोस्त बैठेंगे तो शराब का दौर चलेगा, पहला राउंड, दूसरा राउंड एंड सो ऑन, ठीक है, बात समझ में आ रही है। आगे फिर आप में से कुछ बच्चों को यहाँ पे दिक्कत हो सकता है, फ्री, फ्री क्या है भाई, दंगल, जैसे दंगल मूवी आप देखे थे, तो आप याद कीजिए दंगल मूवी में जब उस लड़की को उतारा जाता है लड़कों के साथ, ठीक है, और इस तरीके से न जाने कितने लोग आते रहते हैं, कितने लोग जाते रहते हैं। तो इनिशियली पहली बार तो वो लड़की हार गई थी। सेकेंड राउंड जब वो लड़कों के साथ कम्पीट करना शुरू करती है, प्रतिस्पर्धा करती है, तो न जाने कितने लोगों को वो डिफीट करती है, ठीक है। वन बाई वन लोग आते रहते हैं और हार के जाते रहते हैं, क्लियर। तो फ्रे है वही दंगल लोगों का भीड़, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाइए, ये क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। ये देखिए हिज, अब हिज क्या, पॉसेसिव एडजेक्टिव। हिज क्या होगा, पॉसेसिव एडजेक्टिव। अब आप याद कीजिए प्रोनाउन के टेबल में हम लोगों ने पढ़ा था ही, हिज, हिज, हिम। तो हिज या तो पॉसेसिव प्रोनाउन का काम करेगा या पॉसेसिव एडजेक्टिव का काम करेगा। पॉसेसिव प्रोनाउन का काम करेगा तो इसके तुरंत बाद क्या आएगा, तुरंत बाद कोई ना कोई वर्ब आएगा। और यदि ये पॉसेसिव एडजेक्टिव का रोल प्ले करेगा तो उसके तुरंत बाद कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। अब इसको भी हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे कि कौन सा आएगा। ऑप्शन नंबर फोर की तरफ देखें, यहाँ पे ये देखिए कंप्यूटर लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है टू, मतलब यहाँ जो वर्ड यूज़ किया जाएगा वो क्या आना चाहिए, ऐसा आना चाहिए जो प्रेपोजिशन टू को एक्सेप्ट करे। फिर यहाँ देखिए थ्री, थ्री क्या है, एडजेक्टिव। बीट द थ्री, अब थ्री क्या है, ये देखिए कंप्यूटर लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पे क्या होगा, तीन कंप्यूटर को हराया, तीन प्रतिद्वंदियों को हराया। तो देखिए हमने आपको पहले से बता रखा है, कई बार ऐसा क्लोज टेस्ट में कुछ क्वेश्चन ऐसा मिलता है आपको जिसको फिल करने में आपको तकलीफ होती है, कंफ्यूजन होता है, उसका क्लू हम आपको पहले से बता रखें, इसी क्लोज टेस्ट के स्टोरी में कहीं ना कहीं गिवन होता है। तो यहाँ देखिए कंप्यूटर लिखा हुआ है, मतलब यहाँ क्या होगा, थ्री कंप्यूटर्स। देखिए क्वेश्चन आपका फ्री ऑफ कॉस्ट बन के बिना पढ़े लिखे, ठीक है। अब ये देखिए ये ब्रोंज मेडल है, ब्रोंज मेडल है, तो कोई भी अवार्ड हो, मेडल हो, उसको लेने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, ब्रैग। मतलब यहाँ पे क्या आएगा, ब्रैग से रिलेटेड वर्ड आएगा, ठीक है। ब्रैग होगा या ब्रैग से रिलेटेड कोई ना कोई वर्ड यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। अब चलिए थोड़ा सा इसको हम लोग यहाँ पे पढ़ने का प्रयास करते हैं, क्योंकि ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक है उनको समझाना भी पड़ता है, तो उनके लिए अब हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। इंडियन बॉक्सर्स, ठीक है, the greatest success story at the Beijing Olympic. मतलब जो इंडियन बॉक्सर लोग थे, ठीक है, इंडियन जो बॉक्सर्स थे उन लोगों ने क्या किया भाई, तो अपने सफलता के कहानी की पटकथा तैयार की। अब आ जाइए इसके ऑप्शन को भी देखें। ये ड्रॉ का पास्ट टेंस है ड्रू, ड्रॉ, ड्रू, ड्रॉन, ठीक है। ड्रॉ का मतलब क्या होता है, खींचना, ठीक है। मेक का मेड बन गया, तो मेक क्या होता है, बनाना। स्क्राइब क्या होता है, लिखना। स्क्राइब का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं भाई, इसका मतलब भी लिखना होता है और इसका मीनिंग भी लिखना होता है। ये दोनों एक प्रकार से एक दूसरे के सिनोनिम्स है। अब दोनों में अंतर क्या है ये सीखिए। इसका यूज़ करते हैं जब आप कोई नोट्स बना रहे होते हैं, जैसे हम आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, आपको यदि कोई बात अच्छी लगी तो फटाफट आप कॉपी कलम उठाते हैं, उसको लिखना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं स्क्राइब्ड, ठीक है। लेकिन किसी चीज़ की जो स्टोरी लिखी जाती है, किसी सक्सेस की जो गाथा लिखी जाती है, उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं स्क्राइब्ड।
ठीक है, किसी विलेन का कोई आतंकवादी घटना हो, युद्ध हो, जैसे अभी रसिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है, लगातार हमारे वीडियो में आप इसको सुनते रहते हैं, हम उसे आपको रिलेट करने का प्रयास करते हैं चीज़ों का, ठीक है। तो उसकी जो पूरी स्क्रिप्ट तैयार की गई होगी वो रसिया के द्वारा की गई होगी कि इस इस तरीके का हमें फ्यूचर में प्रॉब्लम आ सकता है, उससे निपटने के लिए हम लोग ये काम करेंगे। नाटो हम हमारे ऊपर बैन लगाएगा, अमेरिका बैन लगाएगा और भी दुनिया के दूसरे देश बैन लगाएंगे, तो उससे बचने के लिए हम इस इस तरीके से काम करेंगे। उसकी पूरी क्या होती है, स्क्रिप्ट लिखी जाती है, ठीक है। बात समझ में आई, ठीक है। यानी कि रणनीति युद्ध के मामले में, और युद्ध को छोड़ के बाकी और कहीं कुछ हो तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे टैक्टिक्स, ठीक है। वॉर के लिए भी यूज़ करते हैं टैक्टिक्स। तो इसका यूज़ हम लोग हिंदी में इसको कहते हैं पटकथा। क्या कहते हैं, पटकथा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा भाई, Indian boxers the greatest story, मतलब इंडियन बॉक्सर लोग जो थे बीजिंग ओलंपिक में अपने सक्सेस का पूरा स्क्रिप्ट तैयार किए होंगे, ठीक है। Next, 3 of the 5 boxers, देखिए 5 में से 3 boxers enter the quarter final, ठीक है। 5 में से 3 बॉक्सर्स जो थे इंडियन, 3 बॉक्सर्स इंडिया से 5 बॉक्सर गए थे, उसमें से 3 लोग क्या किया, क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किए, ठीक है। इनको क्वार्टर फाइनल में एंट्री मिली। एंड 1 विजेंद्र सिंह, उसमें से एक कौन थे, ये थे विजेंद्र सिंह, ठीक है। अब Vijender Singh dash the bronze, और उसमें से ये जो 3 लोग इंटर किए उसमें से एक जो थे वो विजेंद्र सिंह थे जिन्होंने ब्रोंज मेडल जीता, ठीक है। नेक्स्ट आगे, his, his dash bout almost, bout almost took him to the final, और उनका यहाँ पे जीतने का जो दौर था, कंपटीशन करने का जो दौर था, ठीक है, राउंड था, इसने क्या किया, इनको bout almost took him to the final, उसने इनको ऑलमोस्ट फाइनल तक पहुंचा दिया, ठीक है। When Sushil Kumar entered the fray, और जैसे ही अब सुशील कुमार की एंट्री होती है, किसकी, सुशील कुमार की एंट्री होती है फ्रे दंगल में, ठीक है। फ्रे पीपल, फ्रे पीपल मतलब वो ऐसे लोग जो दंगल में शामिल थे, जो कंपटीटर थे। Thought he was just another competitor, जब सुशील कुमार की एंट्री हुई तो लोगों ने सोचा कि ये केवल आया है, ऐसे ही पार्टिसिपेट करेगा और तुरंत हार के बाहर चला जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, just another competitor dash to the numbers, जो क्या करेगा, संख्या की क्षति, संख्या की भरपाई करेगा। जैसे इंडिया से जो 5 लोग गए थे, 5 में से 3 लोग जो उसमें इंटर किए, तो ये आए हैं और अपना अटेंडेंस बनाएंगे और चुपचाप यहाँ से हार के थोड़े समय में वापस चले जाएंगे। बात समझ में आ रही है, इस तरीके की बात यहाँ पे बताई जा रही है। नेक्स्ट टू द नंबर्स, तो संख्या में ये क्या करेंगे, मतलब 1 के बाद 1, 1 के बाद 1, 1 के बाद 1, एक एक करके जो नए लोग आते जा रहे हैं वो संख्या में वृद्धि करते चले जा रहे हैं। तो संख्या में वृद्धि करना, इंक्रीज करना या संख्या की भरपाई करना, ठीक है, इस तरीके का यहाँ पे आएगा। But Sushil Kumar went on to beat, अब देखिए वेंट ऑन का मतलब ये देखिए गो ऑन, गो ऑन का मतलब होता है कंटिन्यू, ठीक है, ये क्या है, ये एक फ्रेजल वर्ब है। गो ऑन का मतलब क्या होता है, कंटिन्यू। तो कंटिन्यू के बीट को, हराने के सिलसिले को, और उन्होंने कितने लोगों को बीट किया, थ्री। तो थ्री क्या होंगे, उनके कंपटीटर होंगे, वो तीनों क्या होंगे, इनके कंपटीटर होंगे। इन वन आवर, एक घंटे में, to win the bronze, bronze को जीतने के लिए सुशील कुमार ने एक घंटे में तीन लोगों को लगातार हराया, तीन लोगों को हराना जारी रखा। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आइए यहाँ से बोर्ड को क्लीन करते हैं और फिर अब हम लोग यहाँ से वर्ड को उठाते हैं, अप्रोप्रिएट वर्ड को उठाते हैं और यहाँ पे फिल करते चले। तो ये देखिए, जो सफलता की कहानी लिखी जा रही है उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, मेक का यूज़ करेंगे नहीं, स्क्राइब का यूज़ करेंगे नहीं, ड्रेव का यूज़ करेंगे नहीं, पटकथा इसको हम लोग कहते हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं स्क्राइब, सॉरी स्क्रिप्ट। ठीक है, नोट्स वगैरह लिखना हो तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं स्क्राइब। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं इसके अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Three of the five boxers enter the quarter final and one Vijendra Singh, Vijendra Singh जो थे डैश द ब्रोंज. अब यहाँ पे देखिए स्टील मतलब क्या होता है, चुराना, तो स्टील का ये पास्ट है, चूंकि सारी घटना पास्ट की बताई जा रही है, बीजिंग ओलंपिक बहुत पहले हो चुका, ठीक है, तो चूंकि ये पास्ट की घटना है तो सारा का सारा वर्ब किस में रहेगा, पास्ट में। तो स्टील मतलब चुराना, यहाँ देखिए ब्रोंज मेडल को क्या किया, चुरा लिया, नहीं, ऐसा हम लोग नहीं कर सकते। अब इसके आगे चलें, बैग, देखिए बैग के साथ अवार्ड का यूज़ करते हैं, बैग अवार्ड ये कोलोकेशन है। ग्रैब द अपॉर्चुनिटी, ये थोड़ी देर पहले हम आपको बता रहे थे, मौके का फ़ायदा उठाना। एम, एम होगा तो एम के साथ यूज़ करते हैं एट, ठीक है, तो यहाँ पे एट लिखा हुआ नहीं है इसलिए एम का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं। अब यहाँ जो अभी हम लोग थोड़ी देर पहले ये बैग का ग्रैब का यूज़ कर रहे थे, इसके लिए आपको क्या करना होता है, तो इसके लिए जहाँ कहीं भी आप इस तरीके से फिलर को बना रहे होते हैं या क्लोज टेस्ट को बना रहे होते हैं, या जहाँ कहीं भी इस तरीके का जो ग्रुप ऑफ वर्ड होता है जिसका स्पेसिफिक सिचुएशन को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, इसको अलग से कॉपी में लिखते चलना है और इसको याद करते रहना है। ठीक है, बात समझ में आ गई। नेक्स्ट आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। हिज डैश बॉट, अब देखिए तो जो भी वहाँ पे रेस में आया, ठीक है, विजेंद्र सिंह आए या जो भी वहाँ पे रेस में आया, वो क्या कर रहा है, अपना चाल चल रहा होगा, तो उसका चाल का अपना दौर चलेगा, बाउट मतलब दौर। ये देखिए प्रैक्टिकल दौर, ये होगा नहीं। डाउटफुल, अब डाउटफुल होगा तो वो लड़ेगा कहाँ, जीतेगा कहाँ, तो ये पहले ही कैंसिल, ये कैंसिल। अब ये देखिए प्रैग्मेटिक, प्रैग्मेटिक मतलब व्यवहारिक, जिसको डे टू डे लाइफ में हम लोग यूज़ करते हैं।
जिसको फॉलो किया जा सकता है। ये देखिए टैक्टिकल, टैक्टिकल क्या होता है भाई? राजनीति से भरा हुआ, कूटनीति से भरा हुआ, चाल से भरा हुआ। तो वहाँ पे जब भी कभी किसी भी मैदान में दो फाइटर उतरेंगे, दो कंपटीटर उतरेंगे, तो दोनों का अपना अपना क्या होता है, दोनों का अपना अपना प्लॉट होता है, दोनों का अपना अपना क्या होता है, स्ट्रेटेजी होता है, ठीक है। तो ये अपने स्ट्रेटेजी का दौर पे दौर चलता रहा, ठीक है। किसका? ये विजेंद्र सिंह का, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? टैक्टिकल। आंसर क्या बनेगा? टैक्टिकल, ठीक है, न कि प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक होता है सिंपल सा, व्यवहारिक, ठीक है। साधारण सी बातों को बताने के लिए इसका यूज हम लोग करते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। यहाँ पे आइए, कंप्यूटर टू द। अब जैसे ही सुशील कुमार की एंट्री होती है तो लोगों ने सोचा कि ये आया है जस्ट संख्या की भरपाई करने के लिए, संख्या को पूरा करने के लिए, ठीक है। इंक्रीज का मतलब बढ़ाना, कैंसल। रेज और राइज ये दोनों का मीनिंग सेम होता है, दोनों में से एक है नाउन, एक है वर्ब, ठीक है। ये आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, न जाने कितनी बार पहले भी पूछा गया है और आगे भी पूछा जाता ही रहेगा। ये लगभग हर एग्जाम में देखने को मिलता है, न केवल एसएससी बल्कि बैंक, एनडीए, सीडीएस वगैरह वगैरह सभी एग्जाम्स में। रेज क्या है भाई? तो ये है वर्ब। जैसे हम आपसे कहते हैं कि आप में से यदि किसी बच्चे को इसमें से किसी भी क्वेश्चन में कहीं भी कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ अपना हाथ उठाइए, raise your hand, raise your hand. Rise, rise का मतलब क्या होता है भाई? जैसे अभी आप देख रहे हैं कि आजकल पेट्रोल डीजल का जो कीमत है रसिया यूक्रेन वॉर के बाद से लगातार बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। तो प्राइस में क्या हो रहा है? राइज हो रहा है। प्राइस में क्या हो रहा है? राइज हो रहा है, न कि प्राइस में रेज हो रहा है, ठीक है। तो ये नाउन है, ये वर्ब है, ठीक है। तो इसका यूज ज़्यादातर वर्ब के रूप में होता है, इसका यूज ज़्यादातर नाउन के रूप में होता है। इस ऐसे आपको याद रखना है। ये ऐड, अब देखिए रेज के साथ टू नहीं लगता, इंक्रीज के साथ टू नहीं लगता, राइज के साथ टू नहीं लगता, और यहाँ पे देखिए वही वर्ड हमें पिक करना है जो प्रेपोजिशन टू को लेगा। तो ऐड टू, ऐड, ऐड के साथ लगाते हैं हम लोग टू। ऐड टू का मतलब होता है किसी संख्या में बढ़ोतरी करना और जोड़ना, वृद्धि करना, ठीक है। तो यहाँ पे टू के कारण हमारा आंसर क्या हो गया? हमारा आंसर हो गया option number D, adding to. Clear, बात समझ में आ रही है। इसको आपको याद रखना होगा कि ऐड के साथ क्या यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं, जिसकी चर्चा हमने आपके साथ करी थी प्रेपोजिशन के फर्स्ट लेक्चर में, प्रेपोजिशन पार्ट वन में, ठीक है। ऐसे बहुत सारे फिक्स प्रेपोजिशन है जिसको आप केवल याद कर लेते हैं तो आपके क्वेश्चन के आंसर करने काफ़ी इजी हो जाते हैं, विशेष रूप से क्लोज टेस्ट में और फिलर्स में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में तो कुछ करना ही नहीं था। अब चूंकि यहाँ थ्री है तो यहाँ पे जो भी आएगा वो कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा। और चूंकि ये कंपटीटर था तो इसके साथ जो भी खेलेगा वो क्या होगा, इसका कंपटीटर होगा। फिर भी देखिए एनिमी रिपीट कर गया। वो कैप का पार्ट ये फो, फो का मतलब क्या होता है, हॉस्टाइल, हॉस्टिलिटी, एंटागोनिस्टिक, ठीक है। ये क्या हो गए, दुश्मनी। फो का मतलब शत्रुता, दुश्मनी। कंपटीटर, इसका आंसर क्या था, तो इसका आंसर हम लोगों ने पहले से तय कर रखा है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये प्लेयर, प्लेयर होगा नहीं, ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्योंकि रिंग में जो भी उतरेगा, बॉक्सिंग रिंग में जो भी उतरेगा वो क्या होगा, सबका सब एक दूसरे का कंपटीटर होगा, न कि जस्ट प्लेयर होगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे आप याद करके ज़रा ध्यान से देखिए, इसको नोटिस कीजिए। हमने आपको क्लोज टेस्ट में जितनी भी बातें बताई थी, देखिए ये आपके प्रीवियस ईयर सीजीएल के क्लोज टेस्ट में अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हम लोगों को चीज़ों को हैंडल करना सीखना होगा, तभी जाके अपना सिलेक्शन होगा। और जिस तरीके से हमने आपको यहाँ पे बातों को बताया, जिस तरीके से एक्सप्लेन किया, इसी तरीके से आपको एनालिटिकल रूप से इसको एनालाइज करना होगा, ठीक है। और यही एनालिसिस आपको एक दिन एग्जाम में सक्सेसफुल बनाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो इस तरीके से यदि आप क्लोज टेस्ट में थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप देखेंगे कि क्लोज टेस्ट में पाँच में से एक दो क्वेश्चन तो यूं ही बिना पढ़े बन जाएंगे। तो यदि कभी एग्ज़ाम में आपके पास टाइम नहीं हो, पेपर आपका छूट रहा हो, टाइम ओवर हो गया हो, आप किसी एक सेक्शन में ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट कर चुके हो, ठीक है, तो चलते चलते ऐसे कुछ क्वेश्चन तो आप बना के निकलिए, ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। बी अंडर क्लाउड, क्लाउड का मतलब क्या होता है, बादल। अब जरा सोचिए, यदि अंडर का मतलब क्या होता है, नीचे, तो नीचे आप छोड़ दीजिए, यदि आकाश में बादल छाए हों तो संभावना है कि बारिश हो सकती है, लेकिन हो जाएगी इसकी कोई गारंटी है नहीं। संदेह होता है कि बारिश हो सकती है, संभावना होती है कि बारिश हो सकती है, लेकिन उसकी कोई गारंटी नहीं है, मतलब अनसर्टेन, ठीक है। तो बी अंडर क्लाउड का मतलब होता है, बी अंडर क्लाउड का मतलब होता है संदेह के दायरे में होना, संदेह के दायरे में होना, संदेहास्पद होना। अब आइए इसका ऑप्शन हम लोग ढूंढना शुरू करें। एक्सपीरियंसिंग अ क्लाउडी वेदर, मतलब एक क्लाउडी मौसम का अनुभव लेना। एंजॉइंग फेवरेबल लक, तो फेवरेबल लक का आनंद उठाना। अंडर सस्पिशन मतलब डाउटफुल। अंडर ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन मतलब निगरानी के अंदर होना, निगरानी में होना। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ये देखिए एंथ्रल, एंथ्रल क्या होता है भाई, एंथ्रल होता है एकदम कैप्टिसाइज करने वाला, कैप्टिवेटिंग मतलब एकदम से आपका पूरा का पूरा ध्यान आकर्षित कर लेने वाला, ठीक है, ये होता है एंथ्रल। एंथ्रल के बाद आते हैं फ्री। फ्री, फ्री का मतलब आज़ाद, मुक्त, फ्री, निःशुल्क। डिस्गस्ट उबाऊ। रिपेल मतलब विरोध करना, खिसकाना, ठीक है, या तिरस्कार करना। मेस्मेराइज, अब देखिए यहाँ पे इस मेस्मेराइज का मीनिंग यदि आपको नहीं आता था तो एंथ्रल का मीनिंग भी यदि आपको आता है तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, और इसका मीनिंग यदि हमें नहीं आता है तो भी हम आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर सी। मेस्मेराइज का मीनिंग भी वही होता है, ध्यान आकर्षित करने वाला, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए हैविंग फिनिश्ड एट स्कूल, देखिए having finished at school Raghu thought of going to Bombay, मतलब स्कूल समाप्त करने के बाद रवि ने सोचा कि उसको कहाँ जाना चाहिए, तो उसको बॉम्बे जाना चाहिए, बॉम्बे जाने के बारे में सोचा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको कई चीज़ें सीखने को मिलेगी। क्या-क्या सीखने को मिलेगा, आप इस बात को कॉपी पेन उठाइए और नोट करते चलिए ध्यान से। यहाँ पे क्या-क्या आपको सीखने को मिल रहा है, ये देखिए आपको सबसे पहले क्या देखने को मिल रहा है, हैविंग। इस बात को हमेशा के लिए आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए, सीख लीजिए कि ये हैविंग आपको कहीं भी दिखाई दे, हैविंग के तुरंत बाद यदि कोई वर्ब आएगा तो उसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे वर्ब के थर्ड पार्ट में। किसमें, तो इसको हम लोग लिखेंगे हैविंग के साथ वर्ब का थर्ड पार्ट, ठीक है। ये पार्टिसिपल का कॉन्सेप्ट है, किसका, पार्टिसिपल का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। बात समझ में आई। तो हैविंग प्लस वर्ब का third form, having plus verb का थर्ड फॉर्म। और इसका वॉइस क्या है, तो इसका वॉइस है एक्टिव। क्या वॉइस है इसका, एक्टिव। इसका यदि पैसिव लिखना हो तो हम लोग लिखेंगे having plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। कभी-कभी रेयर केस में वो भी आपको पैसेज वगैरह मिलेगा। यदि आप द हिंदू वगैरह का एडिटोरियल पढ़ेंगे तो वहाँ पे हैविंग बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं भी अब आपको हैविंग दिखाई पड़े, हैविंग के तुरंत बाद यदि कोई मेन वर्ब लिखा हुआ हो तो आप सिंपली उसको वर्ब के थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिएगा। और ये पास्ट परफेक्ट के बारे में जानकारी देता है, किसके बारे में, पास्ट परफेक्ट के इक्विवेलेंट होता है ये टेंस में, ठीक है। नेक्स्ट अब देखिए, तो अपना स्कूल कंप्लीट करने के बाद, स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद, तो यहाँ पे बीच में ये जो प्रेपोजिशन एट का यूज़ किया गया है ये सुपरफ्लुअस है। कैसा है, ये सुपरफ्लुअस है, अननेसेसरी है, अनवांटेड है। तो इसको हम लोगों को क्या करना होगा, सिंपली हम लोग इस प्रेपोजिशन एट को यहाँ से रिमूव कर देंगे, हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सर्च के साथ ऑफ लगा होता है तो ये सही है, ठीक है। अब ये जो जॉब है, इस जॉब का दो तरीके से यूज होता है। जॉब का एक मीनिंग होता है नौकरी, ठीक है। यदि जॉब का यूज सेंटेंस में नौकरी के सेंस में यूज किया जाए तो वो सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है, उसका सिंगुलर प्लूरल बनता है। लेकिन जॉब का मतलब यदि काम हो, जॉब का मतलब यदि वर्क हो, तो जैसे वर्क का प्लूरल वर्क्स नहीं होता, in the same way job का प्लूरल उस सेंस में जॉब्स नहीं लिख सकते। क्लियर है, बात समझ में आ रही है।
चलिए, तो अब ये एट वाला ऑप्शन आप देख लीजिए, ये कहाँ पे लिखा गया है, यहाँ पे लिखा गया। तो इस क्वेश्चन में हम लोगों को वो सेक्शन बताना था जिसमें ग्रामेटिकल एरर था, तो हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इस तरीके से आप देखिएगा कि एक ही क्वेश्चन में आपको कई चीज़ें सीखने को मिलती हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा ऑस्ट्रासाइज। ऑस्ट्रासाइज का मतलब होता है ऑस्ट। ऑस्ट्रासाइज का मीनिंग क्या होता है? ऑस्ट। अब ये ऑस्ट क्या होता है भाई? थोड़े समय के लिए किसी को बाहर कर देना, निकाल देना, हटा देना। जैसे इंडियन क्रिकेट टीम में मान लीजिए कि विराट कोहली का परफॉर्मेंस अभी अच्छा नहीं चल रहा हो, तो थोड़े समय के लिए, कुछ मैच के लिए क्या किया जाता है, उनको बाहर निकाल दिया जाता है। या किसी ओडीआई में, ठीक है, किसी ओडीआई में, 2020 में, ठीक है, किसी भी इंटरनेशनल मैच में यदि वो किसी या कोई भी खिलाड़ी यदि किसी नियम का उल्लंघन करता है तो पेनाल्टी के तौर पे, पनिशमेंट के तौर पे उस खिलाड़ी को थोड़े समय के लिए कुछ मैच से अलग कर दिया जाता है, ठीक है। तो उस केस में भी हम लोग यूज़ करते हैं ऑस्ट, ठीक है। ऑस्ट्रासाइज का मतलब होता है ऑस्ट, मतलब बाहर निकाल देना, हटा देना। अब आइए अम्यूज़। अम्यूज़ का मतलब होता है इंटरटेन करना। अम्यूज़ का मीनिंग इंटरटेन करना, तो ये इन दोनों का मीनिंग सेम हो गया। वेलकम का मतलब स्वागत करना, स्वागत कीजिएगा तो आप किसी को क्या कीजिएगा, अंदर बुलाइएगा, ठीक है। होस्ट, होस्ट क्या होता है, मेज़बानी करना, ठीक है। तो दो लोग होते हैं किसी भी पार्टी में, सेलिब्रेशन में, एक होता है गेस्ट और दूसरा होता है होस्ट। तो होस्ट मेज़बान, ठीक है, और दूसरे होते हैं गेस्ट जो पार्टी का मज़ा लेने आए होते हैं। तो अब इसका आंसर क्या बनेगा, बाहर कर देना का ये option number B, welcome. Next ये पथेटिक। पथेटिक क्या होता है भाई, दयनीय। पथेटिक क्या होता है, दयनीय, जिसकी हालत खराब हो, दुर्दशा हो, ठीक है, जो दुर्दशा में हो, बुरी परिस्थिति में हो। पीटीफुल, ये भी क्या होता है, दयनीय, इन अ बैड कंडीशन। तो ये दोनों हो गए बैड कंडीशन वाले वर्ड। ये पावरफुल आपको पता ही है। पर्पसफुल, तो पर्पज आप जानते हैं, पर्पज का मतलब उद्देश्य, तो उद्देश्यपूर्ण। प्लेंटी आप जानते हैं, ये प्लेंटी मतलब पर्याप्त, तो ये पर्याप्त हो गया, ये उद्देश्यपूर्ण हो गया। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, यहाँ क्या करना था, तो हम लोग को करना था यहाँ पे सिनोनिम्स, ठीक है। तो सिनोनिम्स करना था, इसका आंसर क्या बना, इसका आंसर बना हमारा ये, ठीक है। और ये ऊपर वाले में क्या करना था, एंटोनिम करना था, इसलिए ऑस्ट्रासाइज का हम लोगों ने बनाया वेलकम, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Up in the arm, up in the arm, up का मतलब ऊपर, आर्म का मतलब बाह, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, कभी किसी दो दोस्तों में कि कभी किसी दो लोगों में लड़ाई होती है, हाथापाई हो जाती है, ठीक है। तो एक जो ज़्यादा गुस्से में होता है वो सामने वाले के ऊपर क्या करता है, हाथ उठा लेता है, ठीक है, हाथ उठा लेता है। तो हाथ उठाया मतलब क्या, वो गुस्से में है, ज़्यादा गुस्से में है। और रिलेटेड वर्ड को आप ढूंढ लीजिए, throw up arms in joy, मतलब खुशी में आप हाथ को उठा के इधर उधर करते हैं, ठीक है।
डिवाइड इनटू आर्म्ड ग्रुप्स, मतलब आप आर्म्ड ग्रुप्स में, आर्म्ड ग्रुप समझते हैं सैनिक, सेना के टुकड़ियों को बांटना, ये सेना के टुकड़ियों में बांटना, ठीक है, यानी कि जो सेना है उसको अलग अलग ग्रुप में बांटना। Give up fighting and surrender, मतलब लड़ाई करना छोड़ देना, सरेंडर कर देना, आत्मसमर्पण कर देना, हार मान लेना। एंग्री अबाउट समथिंग, किसी चीज़ को लेके गुस्सा होना, तो एंगर से रिलेटेड हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। स्लगिश, ये देखिए ये शायद हम लोगों ने वोकैब में किया था। स्लगिश का मतलब क्या होता है, इनएक्टिव, सुस्त, आलसी, निष्क्रिय, ठीक है। वीक मतलब कमजोर, एक्टिव का मतलब क्या होता है, सक्रिय, डल का मतलब उदास, निराश, ठीक है। सीडेंट्री क्या होता है भाई, तो बैठने वाला जॉब, ठीक है, डेस्क बाउंड, टेबल बाउंड, ठीक है। अब इसमें करना क्या है, तो इसका करना है एंटोनिम। अब एंटोनिम करना है तो ये सुस्त का उल्टा क्या होगा, ब्रिस्क, एक्टिव। ये देखिए इसका एक और मीनिंग होता है brisk, B R I S K, brisk माने फुर्तीला, एक्टिव, ब्रिस्क, ठीक है। नेक्स्ट आगे अगला क्वेश्चन है हमारा ओ डब्ल्यू एस का। ओ डब्ल्यू एस के क्वेश्चन को आप देखते के साथ पहचान सकते हैं। ऐसे ही आपको एक सेंटेंस लिखा हुआ रहेगा और छोटे छोटे वर्ड आपको यहाँ पे एक एक वर्ड आपको दिखाई पड़ेंगे। इसी को हम लोग कहते हैं O W S, one word substitution. A person who attracts attention with flashy style, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो फ्लैशी स्टाइल के साथ किसी का ध्यान आकर्षित करता है। जॉकी क्या होता है भाई, तो जॉकी आप समझते हैं, ठीक है, रेडियो जॉकी होते हैं। जॉकी और वो लोग होते हैं जो जैसे जो हॉर्स राइडिंग करते हैं उनको भी जॉकी कहते हैं। ग्लूटन क्या होता है, पेटू। पेटू मतलब क्या होता है भाई, जो बहुत ज़्यादा खाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आम इंसान चार रोटी खाता है और वहीं पे कोई बारह रोटी लेके खाना शुरू करे तो चार रोटी वाला बारह रोटी वाले को देख के कहेगा ये बहुत बड़ा पेटू आदमी है। या एक ऐसा व्यक्ति जो दिन भर खाने के चक्कर में लगा रहता है। वेगाबॉन्ड क्या होता है भाई, वेगाबॉन्ड होता है घुमक्कड़। जैसे हम लोग भले ही अब किसी एक जगह पर रहते हैं, हमारे आपके पूर्वज क्या थे, घुमक्कड़ थे, खाना बदोश थे, भोजन के तलाश में इधर उधर घूमते रहते थे, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये फ्लेमबॉयंट क्या होता है भाई, भड़कीला। क्या होता है, भड़कीला, ठीक है, अट्रैक्टिव, मतलब एक ऐसा चीज़, एक ऐसा व्यक्ति या कोई भी ऐसा वस्तु जो दिखने में भड़कीला हो, लोगों का आसानी से ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर लेता हो, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, फ्लेमबॉयंट, ठीक है। और ये जो फ्लेमबॉयंट वर्ड है आप इसको ठीक से इसके स्पेलिंग को याद रखिएगा। ये फ्लेमबॉयंट आपको मिस स्पेल्ट में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा पी क्यू आर एस, अर्थात ये है सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन। अब इसमें देखिए सेंटेंस रीअरेंजमेंट जब हमने आपको बताया था तब हमने आपको बताया था कि यहाँ पे ये जो चार सेंटेंसेस आपको गिवन होते हैं ए बी सी डी करके या पी क्यू आर एस करके, ठीक है, या और भी कोई नया वर्ड यहाँ पे दिया जा सकता है, क्वाइन किया जा सकता है।
तो यहाँ पे पी क्यू आर एस के जगह और कोई भी नया अल्फ़ाबेट हम लोग यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें सबसे पहले देखिए कि वो कौन सा सेंटेंस है जिसमें कि प्रॉपर नाउन है। तो यहाँ देखिए यूरोप का ई है कैपिटल लेटर से। आप याद कीजिए नाउन पढ़ाते समय हमने आपको प्रॉपर नाउन में बताया था कि प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर हमेशा और हमेशा रहता है कैपिटल, चाहे वो सेंटेंस के बिगिनिंग में लिखा जाए, मिडिल में लिखा जाए या लास्ट में लिखा जाए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और दूसरा क्या है, ये देखिए न्यू इंग्लैंड, ठीक है। और यहाँ देखिए यूरोप वाले में क्या है, यहाँ विथ लगा हुआ है, यहाँ ऑलरेडी लगा हुआ है, मतलब इसके पहले किसी बात की चर्चा जरूर से हुई होगी। ठीक है, मतलब अब ये जो सेंटेंस है किससे शुरू होगा, एस से शुरू होगा। अब ऑप्शन जरा देखिए, ये एस से शुरू हो रहा है, ये एस से शुरू हो रहा है, और दोनों में देखिए एस पी एस पी लगा हुआ है, मतलब पी वाला ऑप्शन क्या हो गया, कैंसिल हो गया। ठीक है, आगे हमें कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ना क्यू पढ़ना था ना आर पढ़ना था। अब एस पी के बाद हमें पढ़ना होगा कि पी के बाद हम क्यू को रखें या पी के बाद हम आर को रखें। तो पहले पी को पढ़ लीजिए। ठीक है, New England was experiencing the beginnings of industrial revolution that was, that was के बाद पढ़िए ऑलरेडी अंडरवे इन यूरोप। ठीक है, जो यूरोप में पहले से शुरू हो चुका था, चल रहा था। विथ, विथ टेक्सटाइल, अब ये देखिए ये विथ क्या है, ये विथ है प्रीपोजिशन। अब देखिए प्रीपोजिशन के पहले क्या आता है, नाउन आता है, तो यहाँ नाउन लगा हुआ है। प्रीपोजिशन के बाद क्या आएगा, तो नाउन आएगा। इसके बाद देखिए इधर टेक्सटाइल मिल लगा हुआ है, तो ये क्या है, नाउन है। ठीक है, आप इस तरीके से भी इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और आप याद कीजिए हमने आपको जब सेंटेंस रीअरेंजमेंट पढ़ाया था तब भी हमने आपको बताया था, कई बार ऐसा भी होता है कि आपको फर्स्ट सेंटेंस पहचानने में असुविधा होती है, आप कई बार फर्स्ट सेंटेंस को आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाते हैं। फर्स्ट पता चल जाए तो फिर सेकंड कंफर्म नहीं होता। जब भी कभी ऐसी दुविधा, कंफ्यूजन में, मुसीबत में आप फंस जाते हैं तो हमने आपको बताया था आप लास्ट वाला पकड़ लीजिए। अब ज़रा ध्यान दीजिए, एस पी एस पी आपको यहाँ दिख रहा है या पी एस यहाँ भी दिख रहा है, इसका मतलब यह है कि न तो पी और न तो एस, ठीक है, ये इन दोनों में से कोई भी लास्ट होने वाला नहीं है, इन दोनों में से कोई भी एंडिंग पे नहीं आएगा। एंडिंग पे यही आएगा आर क्यू, ठीक है, आर क्यू, ये देखिए क्यू आर, तो क्यू या आर इन्हीं दोनों में से कोई एक लास्ट होगा। अब यहाँ पे आप इसका क्लू ढूंढ सकते हैं, ये विथ लगा हुआ है, विथ क्या है, प्रेपोजिशन, मतलब इसके बाद कोई ना कोई आएगा। मतलब ये कि आर मेरा लास्ट वाला सेंटेंस नहीं होगा, एस और पी में दोनों में से कोई एंडिंग प्लेस पे आने वाला नहीं था। क्यू और आर बचा था, इन्हीं दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना था, इन्हीं दोनों में से कोई एक हमारा लास्ट वाला सेंटेंस होगा। तो ये आर वाला लास्ट में नहीं लिख सकते क्योंकि विथ लिखिएगा तो इसके बाद कोई ना कोई नाउन हमें चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि आर के बाद क्या आ जाएगा, क्यू, अर्थात क्यू हमारा लास्ट वाला होगा। अब आप यहाँ पे देखिए क्यू इसमें लास्ट में है क्या, नहीं, तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे देखिए क्यू लास्ट में है तो ये हो गया हमारा आंसर। क्लियर, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
इन ऐसे छोटे-छोटे टेक्निक्स का यूज़ करके, ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके आप बड़े-बड़े क्वेश्चन को आसानी से एकदम कम से कम समय में बना सकते हैं। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में ये बात आ सकती है, एक ख्याल आ सकता है, सर तो उस टेक्निक का यूज़ करके आप यूँ ही क्यों नहीं उड़ा दे रहे हैं क्वेश्चन को। भाई ज़रा सोचिए, हम आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है, और उस तरीके से जिस तरीके से एग्ज़ाम में आपका अटेम्प्ट होता है उतने स्पीड में यदि हम यहाँ पे 10 मिनट में इसको सॉल्व करके निकल जाएं तो आप में से कई बच्चों को समझने में असुविधा होगी, ठीक है। तो इसलिए हम लोग आपको आराम से एक्सप्लेन करके यहाँ पे समझा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या है, ये नो इम्प्रूवमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। नो इम्प्रूवमेंट का मतलब देखिए हमें काम कहाँ पे करना है, तो has planned, has planned, has planned, मतलब प्लान्ड वाला वर्ड कहीं लिखा हुआ है। तो सबसे पहले आप यहाँ जाइए, ये देखिए प्लानिंग वाला वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसको चेक करें हम लोग, ये देखिए ये क्या है, परसुएडेड, मतलब ये क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, पास्ट इंडेफिनिट में चला गया। तो याद कीजिए हमने आपको क्या बताया था, यदि एक से ज़्यादा सेंटेंस कहीं भी आता है और उसमें से पहले वाले सेंटेंस का वर्ब यदि पास्ट हो तो अगले सारे के वर्ब कैसे होंगे, पास्ट में। यदि पहला वर्ब पास्ट तो उसके बाद आने वाला सारा वर्ब किस में रहता है, पास्ट में रहता है। तो ये देखिए ये परसुएडेड, अब ये वॉज प्लानिंग हो सकता है, ठीक है, या प्लान्ड भी हो सकता है। ये कैसे पता चलेगा, अब सेंटेंस को पढ़ के देखिए। यदि दो सेंटेंस एक साथ है, दोनों का दोनों पास्ट में है, तो दोनों में से जो वर्ब या एक्शन पहले कंप्लीट हो चुका था उसको बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं पास्ट परफेक्ट का, और दोनों में से जो बाद में कंप्लीट हुआ था उसको बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है। ये बातें हमने आपको पास्ट परफेक्ट में बताई थी, ठीक है। यदि किसी का मिस कर जाए, कोई भूल जाए, तो पास्ट परफेक्ट वाले वीडियो के सेशन को उठा के टेंस को जरूर से देखिएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं हम लोग, on one occasion he persuaded me, मतलब एक अवसर पे उसने मुझे राज़ी किया, मनाया, टू एकम्पनी हिम, कि मैं उसका साथ दूं, ठीक है। ऑन अ शूटिंग एक्सपेडिशन, मतलब कहीं शूटिंग पे गया, शूटिंग पे गया तो शूटिंग पे एक्सपेडिशन मतलब कहीं जाने वाला था, ठीक है। ही वॉज प्लानिंग, जहाँ पे वो प्लानिंग कर रहा था जाने का। अब जरा सोचिए, जहाँ पे प्लानिंग कर रहा था, प्लानिंग करने के बाद जाएगा मनाने कि प्लानिंग वो पहले कर चुका था, प्लानिंग वो पहले कर चुका था, उसके बाद ना किसी को जाएगा मनाने, ठीक है। बात समझ में आई। तो ये काम पास्ट में पहले से हो चुका था, ऑलरेडी ये कंप्लीट हो चुका था, ये वाला पास्ट में पहले काम हो चुका है, इसके बाद ये दूसरे नंबर पे आया है।
तो ये तो रहेगा पास्ट इंडेफिनिट में, बट ये रहेगा हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, अर्थात पास्ट परफेक्ट में। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा हैड प्लान्ड। ठीक है, क्लियर बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से जब आप सेट को लगाते हैं तो आपकी सारी चीज़ें रिपीट होती हुई नज़र आती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। A short story with a moral, मतलब एक छोटी सी कहानी जिसमें मोरलिटी, नैतिकता की बात की गई हो। Usually with animals as character, जिसमें एनिमल का यूज कैरेक्टर के रूप में किया गया हो। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आपको मिलता है पंचतंत्र। पंचतंत्र एक ऐसी बुक है जिसमें बहुत सारी मोरलिटी से भरी हुई शिक्षाप्रद बातें बताई गई है। ठीक है, ऐसे स्टोरीज को हम लोग कहते हैं फैबल। क्या कहते हैं? कहते हैं फैबल। क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग कहते हैं फैबल। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? फैबल। अब आपके मन में क्वेश्चन अराइज होगा, तो ओड क्या होता है, हिम क्या होता है, पैरोडी क्या होता है? ये हिम क्या होता है भाई? तो किसी का गुणगान करना। जैसे हम लोग हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, को नहीं जानत है जग में प्रभु संकट मोचन नाम तेरा, माने भगवान बजरंग बली की क्या करें, प्रशंसा कर रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से सभी धर्मों में गॉड का अलग अलग तरीके से प्रशंसा किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? हिम बोलते हैं। ये ओड क्या होता है? ये सब एक प्रकार का, जैसे ओड होता है स्तोत्र आप सुनते हैं, जैसे रावण का आप पढ़ते हैं, वो एक शिव तांडव स्तोत्र जो आता है, ठीक है, वो बड़ा पॉपुलर है गानों में, यूट्यूब पे, तो वो क्या है? ओड है। ठीक है, इसी प्रकार का एक और वर्ड होता है पैरोडी, इसमें भी क्या होता है? ईश्वर का गुणगान किया जाता है। ठीक है, तो ये छोटा सा पोएम टाइप का होता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो ये भी हमारे सेंटेंस इंप्रूवमेंट का, इसमें देखिए यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है, हम लोगों को यहाँ पे वर्कआउट करना है। If you want to save money, यदि आप पैसा बचाना चाहते हैं, you must get rid of shopping, तो आपको शॉपिंग से मुक्ति ले लेनी चाहिए। मतलब आप शॉपिंग कीजिए मत, आज़ाद हो जाइए। अब बिना खरीदारी किए दुनिया का कोई काम चलेगा बताइए? ठीक है, तो बेसिक चीज़ें तो आपको खरीदनी ही पड़ेगी, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, खर्च खर्च में कटौती कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कट डाउन। कट डाउन या कट डाउन ऑन, इसका मतलब होता है टू रिड्यूस, टू रिड्यूस, कटौती करना। ये देखिए पुट अप विथ, इसका मतलब होता है बर्दाश्त करना, सहन करना, टॉलरेट करना। गेट ऑन, गेट ऑन का मतलब क्या होता है भाई? कोई चीज़ चालू करना, शुरुआत करना, शुरुआत करने के बारे में सोचना। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा option number A, cut down on. ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब यहाँ पे देखिए इसमें फिर वही बात, ये देखिए ये जो हार्वर्ड है, ये जो हार्वर्ड है प्रॉपर नाउन है, ये जो आदि गोदरेज है ये भी क्या है, प्रॉपर नाउन है। मतलब ये तो तय है कि इसको देखते के साथ हम ये कह सकते हैं कि पहला सेंटेंस कभी भी क्यू और आर से शुरू नहीं होगा।
या तो एस से शुरू होगा या तो पी से शुरू होगा। अब जरा आप ऑप्शन देखिए, जितने ऑप्शन है ऑप्शन भी पी और एस से ही शुरू हो रहे हैं। तो सबसे पहले अब हम लोगों को ये तय करना होगा कि फर्स्ट सेंटेंस के रूप में हम पी को रखें या एस को रखें, ठीक है। तो सबसे पहले जरा पढ़िए, पी को पढ़ें, billionaire Adi Godrej will Harvard educated daughter of, नहीं ऐसा हम नहीं कर सकते, जाहिर सी बात है सेंटेंस किससे शुरू होगा, इससे, Harvard educated daughter of billionaire Adi Godrej, ये मीनिंगफुल सेंटेंस बना रहा है। तो एस के बाद क्या आएगा, पी आएगा। एस के बाद क्या आना चाहिए, पी। तो ये देखिए एस पी वाला एक ही ऑप्शन है, सीधा इसको क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए, आगे हमें कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या करना है, तो यहाँ पे हम लोगों को करेक्टली स्पेल्ड वर्ड ढूंढना है। क्या ढूंढना है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड हम लोगों को ढूंढना है। अब देखिए इसमें आप में से ज़्यादातर बच्चों को इस क्वेश्चन का आंसर लगेगा कि प्लेबियन का स्पेलिंग ये सही है, जबकि ये बिल्कुल गलत है। प्लेबियन का करेक्ट आंसर होता है, ये देखिए P L E play B E I B A N N, ये होता है इसका करेक्ट आंसर। तो इस क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, सराउंडिंग। ये देखिए, ये तो आप बचपन से जानना भी चाहिए आपको, सराउंडिंग्स न जाने कितनी बार पूछा जा चुका है, कॉमन एरर से लेके सेंटेंस इंप्रूवमेंट से लेके मिस स्पेल्ड तक, ठीक है। तो सराउंडिंग्स का ये होता है हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। ये काफ़ी आसान सा वर्ड है जिसको आप में से ज़्यादातर लोग जानते भी होंगे पहले से। अब आइए यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे हम लोग को फाइंड करना है करेक्ट एक्टिव। तो सबसे पहले ये जो सेंटेंस गिवन है इसको जरा देखिए, इसका मेन वर्ब क्या है, ओपन। क्या है मेन वर्ब, ओपन। ओपन देखिए, ओपन का जो वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है और थर्ड फॉर्म होता है, ये दोनों कैसा होता है, सेम होता है। इसको पहचानने के लिए हमने आपको टेंस में बताया था, वॉइस में बताया था, ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों ही फॉर्म सेम होता है, तो हम कैसे पहचाने कि कब वो सेकंड फॉर्म में है और कब वो थर्ड फॉर्म में है, ठीक है। तो उसको पहचानने के लिए हमने आपको बताया था कि उसके ठीक पहले आप चेक कीजिए, यदि कहीं पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब उसके तुरंत पहले यूज़ किया गया है तो हम लोग उसी को मानते हैं थर्ड फॉर्म में, और यदि उसके ठीक पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं किया गया तो हम लोग उसी को मानते हैं सेकंड फॉर्म में, ठीक है। अब इस कॉन्सेप्ट का यहाँ पे यूज़ कर लें। देखिए ये, ये ओपन है, ओपन के पहले ये देखिए बिन क्या है, हेल्पिंग वर्ब, ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब। तो इसके पहले हेल्पिंग वर्ब लगा हुआ है, अर्थात ये कहाँ है, तो ये हो गया वर्ब के थर्ड फॉर्म में, ठीक है। अब जब ये वर्ब के थर्ड फॉर्म में हो गया तो फिर आप याद कीजिए, हमने आपको एक्टिव पैसिव जब पढ़ाया था, जब टेंस आपको पढ़ाया था, तब भी हमने आपको दोनों जगहों पे बताया था क्या बताए थे? इज एम आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो वो पैसिव में हो, वॉज वर्ब के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो पैसिव में है, बी बिंग या बिन इन तीनों में से कोई भी हो उसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो सेंटेंस पैसिव में है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, हैज हैव के साथ बिन और इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। मतलब सीधी सी बात है कि हम, हम जब इसका एक्टिव बनाएंगे तो एक्टिव में लिखेंगे हैज़ नॉट ओपेंड। अब आ जाइए ऑप्शन चेक कर लीजिए, has not opened, has opened, तो ये गलत हो गया, और हैज़ नॉट ओपेंड ये हो सकता है, यहाँ पे बिन लगा हुआ ये कैंसिल हो गया। तो ये दो सेंटेंस हमारे कैंसिल होते हुए नजर आते हैं। ठीक है, अब देखिए <clears throat> इसको जरा हम लोग पढ़ना शुरू करें, ऑप्शन नंबर ए को और ऑप्शन नंबर सी को। अब सी में देखिए यहाँ पे नो वन लिखा हुआ है, नो लिखा हुआ है, तो फिर यहाँ पे नॉट का यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए ये फिर से गलत हो गया। अब हमारा आंसर क्या बचा, तो हमारा आंसर हो सकता है ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे देखिए ये एनी वन लिखा हुआ था, ये एनी वन हम यहाँ यूज़ कर लिए, any one has not open the packet. ये पैसिव का सब्जेक्ट था जो एक्टिव का ऑब्जेक्ट हो जाता है, ये पैसिव का ऑब्जेक्ट है जो एक्टिव का सब्जेक्ट हो जाता है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहाँ पे आते हैं, इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है, identify the segment which contains the grammatical error. आपको हमको इस सेंटेंस में वो सेक्शन पता करना जिसमें ग्रामर की गलती है। He can be a basketball player since he is tall like a mule. Mule क्या होता है भाई, खच्चर। अब ये खच्चर क्या होता है, तो एस समझते हैं, एस जो गधा होता है, तो गधा के टाइप का एक जानवर होता है। अब यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए <clears throat> क्या क्या बताया गया। ही इज टॉल, वो लंबा है, किसके जैसा? अब भला बताइए कि ये जो म्यूल है, जो एस है, ये कोई लंबा जानवर है क्या? नहीं। तो तुलना दो समान चीज़ों में होती है, तो किसी व्यक्ति के लंबाई की तुलना की जा रही है तो किसी ऐसे व्यक्ति या जानवर से या वस्तु से उसकी तुलना करेंगे जो लंबा होता है। तो यहाँ पे हम लोग म्यूल की जगह क्या यूज़ करेंगे, ये म्यूल गलत हो गया, ये वाला पार्ट गलत हो गया। म्यूल की जगह क्या यूज़ करेंगे, जिराफ का यूज़ करेंगे। म्यूल की जगह क्या यूज़ करेंगे, जिराफ का यूज़ करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, आंसर बनेगा म्यूल वाला पार्ट, ये ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अब आइए इस क्वेश्चन में देखिए हम लोग, इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है, तो इस क्वेश्चन में हम लोगों को ढूंढना है करेक्ट पैसिव। क्या ढूंढना है, करेक्ट पैसिव ढूंढना है हम लोगों को। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ देखिए हर बिहेवियर हर्ट मी डीपली। अब इसका मेन वर्ब क्या है, ये हर्ट। अब इस हर्ट का जरा आप ध्यान दीजिए, तीनों ही फॉर्म सेम होता है और हम में से ज़्यादातर लोगों को इसका टेंस लगता है कि ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में है, और प्रेजेंट इंडिफिनिट में है तो इसका पैसिव कैसे बनेगा, is M R plus verb की थर्ड फॉर्म से। अब जरा आप सेंटेंस देख लीजिए, किसी में इज एम आर नहीं लगा हुआ है, मतलब हम लोगों ने जो सोचा वो गलत हो गया। अब हम में से कुछ बच्चों को लगेगा कि ये तो क्वेश्चन का ऑप्शन ही गलत दिया गया है, मतलब क्वेश्चन सेटर ने क्वेश्चन ही गलत सेट कर दिया।
ऐसा कुछ भी नहीं है, आप इसको ठीक से समझिए। क्या समझना है इसमें, आप ध्यान दीजिए, ये हर बिहेवियर, बिहेवियर क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन कैसा होता है? अनकाउंटेबल। अनकाउंटेबल कैसा होता है? हमेशा होता है सिंगुलर, सिंगुलर होता है और वर्ब भी लेता है हमेशा सिंगुलर। बात समझ में आ रही है। अब देखिए, यदि ये सेंटेंस का ये जो वर्ब है हर्ट, ये यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट में होता तो इसके अकॉर्डिंग इसमें एस लगा होता। क्या लगा होता? एस लगा होता। एस नहीं लगा हुआ है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब एस नहीं लगा है, इसका मतलब ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, अब या तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म होगा या थर्ड फॉर्म होगा। इसके ठीक पहले देखिए कोई हेल्पिंग वर्ब अगर है तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा। इसके ठीक पहले कोई यदि हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो इसका टेंस होगा वर्ब का सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म का मतलब होगा कि इसका टेंस होगा पास्ट इंडेफिनिट, और पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव हम लोग कैसे बनाते हैं? वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब आ जाइए सेंटेंस को ढूंढना हम लोग शुरू करें। तो वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये वॉज हर्ट, इसमें देखिए वॉज हर्ट है नहीं है, कैंसिल। ये देखिए वॉज हर्ट है, ये हर्टफुल आ गया, ये गलत। इसमें देखिए वॉज हर्ट है नहीं है, ये भी गलत। सीधी बात, आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। जयेश सफर्ड, अब यहाँ पे देखिए ग्रामर का कॉन्सेप्ट यूज किया, ये, ये देखिए ये क्या है? आर्टिकल है, आर्टिकल है, डिटर्मिनर है, मॉडिफायर है, लगा हुआ है, ठीक है। तो इसके तुरंत बाद क्या आएगा? कोई ना कोई नाउन आएगा। ये देखिए ये क्या है? प्रीपोजिशन। इसके तुरंत बाद क्या आएगा? कोई ना कोई नाउन आएगा। एक और अच्छी चीज़ है जो हम लोगों को सीखने की ज़रूरत है, नो प्रीपोजिशन वाले यहाँ पे कुछ वर्ड दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए इन चारों वर्ड में री लगा हुआ है। रिवर्ट का मतलब क्या होता है भाई? रिवर्ट के साथ बैक का यूज नहीं करते, misuse of preposition, no preposition के सेक्शन में इसको हम लोग पढ़ते हैं। रिवर्स के साथ बैक का यूज नहीं करते, रिग्रेस के साथ बैक का यूज नहीं करते, रिवर्सल के साथ भी बैक का यूज हम लोग नहीं करते। बात समझ में आ रही है। अब इन चारों में से रिवर्ट का मतलब है पुराने स्थिति में जाना, ये कैंसल, ठीक है। ये वर्ब है, इसका मतलब भी वही है, रिवर्स, वापस जाना, इसका वापस जाना, इसका वापस जाना, इसका भी वापस जाना, रिग्रेस पीछे खिसकना, ठीक है। और इसका होता है पुरानी स्थिति में जाना। अब ये होता है नाउन, ये होता है नाउन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या चाहिए था? तो यहाँ पे हम लोगों को चाहिए था नाउन। ये है वर्ब, ये है वर्ब और ये भी है वर्ब, और ये क्या है? नाउन। तो सीधा इसको उठाइए और उठा के पुट कर दीजिए, आपका आंसर क्या हो गया? करेक्ट हो गया, ठीक है। Next, Mumbai is famous dash of its textile, ठीक है। तो फेमस के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ लगाते हैं, लगा हुआ है।
अब जरा देखिए दूसरी बात यहाँ पे हम लोगों को क्या ध्यान देनी है कि यहाँ पे हम वही वर्ड यूज़ करेंगे जो ऑफ को एक्सेप्ट करता हो। तो यहाँ देखिए फॉर लगाएंगे तो डबल प्रेपोजिशन, ये लगाएंगे, ये लगाएंगे, इन तीनों प्रेपोजिशन में से किसी का यूज़ हम लोग नहीं कर सकते क्योंकि इनका यूज़ करेंगे तो डबल प्रेपोजिशन का आपको एरर बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पे कोई ईडियम्स एंड फ्रेजेज यूज हो नहीं रहा है। बिकॉज के साथ हम लोग यूज़ करते हैं ऑफ, ये एक ऐसा वर्ड है जो ऑफ को एक्सेप्ट कर रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो इसके साथ यहाँ पे हम लोगों का प्रैक्टिस सेट वन का जो पार्ट था समाप्त होता है। बहुत जल्द हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। तो जिस तरीके से हमने आपको एक्सप्लेन किया है चीज़ों को, आशा करते हैं कि इसी तरीके से आपको अपने माइंड को एक्टिव करके एग्जाम में सॉल्व करना होता है पेपर को। आशा करते हैं हम आपसे कि इनको आप अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करना सीखेंगे, इससे आप प्रभावित होंगे और अपना जब पेपर आप सॉल्व कर रहे होंगे तो ऐसे ही एनालिटिकल थॉट को आप, आप अपने अंदर डेवलप करने का प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।